आज के वीडियो का टॉपिक है how to send Slack channel message from a webhook. सिखाऊंगा कि कैसे जब भी webhook के थ्रू आपके पास कोई डेटा रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली आप उस डेटा की हेल्प से एक मैसेज सेंड करवा सकते हैं अपने स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे जहां पे भी आप चाहते हैं। क्या होगा, ऑटोमेट करना होगा आपको webhook और स्लैक से। webhook के थ्रू किसी भी एप्लीकेशन को आप जो है ऑटोमेट कर लेना with the help of Pabbly Connect. Then उसके बाद क्या होगा, ऑटोमेटिकली आप एक मैसेज सेंड करवा सकते हैं स्लैक के चैनल पे जो भी डेटा रिसीव हुआ है आपको थ्रू अ webhook. ओके, क्या होगा, कैप्चर होगा डेटा, देन ऑटोमेटिकली डेटा की डिटेल्स जो है सेंड हो जाएंगी ऐसा मैसेज स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे। कैसे करना है ऑटोमेट, प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करूंगा अपने वर्कफ्लो को एक नाम देने के लिए। मैं एक सिंपल सा नाम दे दूंगा webhook, webhook to Slack. Okay, simple सा मैंने नाम दे दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, मैं चाहता हूं कि webhook के थ्रू जो भी मेरे पास डेटा रिसीव हो ऑटोमेटिकली उससे रिलेटेड एक मैसेज सेंड हो जाए मेरे किसके अंदर, स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे जिसका नाम है webhook डेटा। ओके, ऐसा automation चाहता हूं तो ट्रिगर एप्लीकेशन में सबसे पहले मैं चूज करूंगा webhook को। ओके, सर्च किया, चूज कर लिया webhook को। देन उसके बाद webhook URL Pabbly Connect ने दिया है जिसको मैं कॉपी करूंगा और इंटीग्रेट कर दूंगा जिस भी एप्लीकेशन से करना चाहता हूं इंटीग्रेट, है ना। तो आऊँगा मैं अपने किसके अंदर, एलिमेंटोर के ऊपर। ओके, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे एक फॉर्म ओपन है जिसका नाम है फॉर्म कॉन्टैक्ट। ओके, तो मैं इस फॉर्म को चाहता हूँ कि जब भी कोई पर्सन फिल करे तो ऑटोमेटिकली सबमिशन से रिलेटेड डिटेल स्लैक के चैनल पे सेंड हो जाए। तो इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा, उसके लिए मुझे इंटीग्रेट करने के लिए एडिट विथ एलिमेंटोर पे क्लिक करूँगा। एडिट विथ एलिमेंटोर पे क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन होगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये लोड हो रहा है, है ना। लोड हो जाने के बाद हमारे सामने न्यू पेज आएगा। थोड़ा सा टाइम लेता है, वर्डप्रेस है, है ना इसमें। तो चलिए, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे एक न्यू पेज आ गया हमारे सामने। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा फॉर्म है इस पे क्लिक करना है। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे हमें कुछ ऑप्शंस दिखेंगे, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे हमें ऑप्शन दिखेगा एक्शन आफ्टर सबमिट का। ओके, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। जैसा अभी यहाँ पे आप webhook देख रहे हैं तो ये webhook नहीं लिखा होगा। आपको क्या करना है, आना है प्लस बटन पे क्लिक करना है, देन यहाँ पे चूज करना है webhook को। सर्च किया, चूज कर लिया webhook को, देन नीचे ऑप्शन आने लगेगा webhook का।
webhook पे क्लिक करना है, then webhook URL के अंदर जो भी डेटा है उसको बैक स्पेस से हटा देना है। Then Pabbly Connect ने जो webhook यूआरएल दिया है उस webhook यूआरएल को पेस्ट कर देना है इस ब्लैंक फील्ड में। देन सिंपली कुछ नहीं करना है, नीचे आके आपको क्लिक कर देना है अपडेट पे। अपडेट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो webhook सक्सेसफुली ऐड हो जाएगी। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे शो रहा है waiting for webhook response. Means अभी जब भी कोई इस फॉर्म को फिल करेगा तो Pabbly Connect उस सबमिशन की डिटेल्स अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए एक बार फॉर्म सबमिट करके देखते हैं एज अ यूज़र। तो मैं इस फॉर्म को प्रीव्यू कर लेता हूँ और एज अ यूज़र इस फॉर्म को फिल करता हूँ। मान लीजिए मैं कोई डमी यूज़र नाम का इंसान हूँ तो मैं यहाँ पे अपना नाम ऐड कर देता हूँ डमी यूज़र, ठीक है। देन ईमेल एड्रेस ऐड कर देता हूँ dummy at the rate Pabbly tutes dot com. Okay, ये मैंने अपना ईमेल एड्रेस ऐड कर दिया। देन फ़ोन नंबर ऐड कर देता हूँ nine, okay, phone number add कर दिया। देन मैसेज, सिंपल सा एक मैसेज टाइप करता हूँ हेलो, है ना, और नहीं कर रहा कुछ, ठीक है, सेंड कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख पाएंगे अभी यहाँ पे हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है सक्सेसफुली, है ना, योर सबमिशन वाज सक्सेसफुल। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। यस, यहाँ पे सारा रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। जो नाम हमने ऐड किया था, जो ईमेल ऐड किया था, जो फ़ोन नंबर और जो मैसेज ऐड किया था वो हमारे सामने है। मीन्स कनेक्शन एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में, है ना। Webhook के थ्रू हमने ये कनेक्शन बनाया है, webhook के थ्रू ये डेटा हमारे पास आया है, है ना। तो यहाँ पे हम एक प्रॉपर कनेक्शन बना चुके हैं फॉर्म और Pabbly Connect के बीच में। अब जब भी कोई फॉर्म सबमिट करेगा तो webhook के थ्रू इसी तरह डेटा हमारे पास रिसीव हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ इन डिटेल्स से रिलेटेड एक मैसेज सेंड हो मेरे स्लैक के एक पर्टिकुलर चैनल पे। तो ऐसा करवाने के लिए एक्शन एप्लीकेशन में यहाँ पे सर्च करूँगा मैं स्लैक को और चूज़ कर लूँगा। सर्च किया, चूज़ कर लिया स्लैक को। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा सेंड चैनल मैसेज को, क्लिक करूँगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, देन कनेक्ट विद स्लैक पे, ओके। देन यहाँ पे लिख दूंगा यूज़र, ठीक है, और क्लिक करूँगा सेव पे। देन ये मुझसे एक्सेस मांगेगा तो मैं एक्सेस दे दूंगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, है ना, अलाउ पे क्लिक करके एक्सेस दे दूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया और जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा Pabbly Connect सक्सेसफुली किससे, स्लैक से, ओके। अब यहाँ से आपको क्या करना है, अपना चैनल सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे चैनल का नाम है webhook डेटा। यहाँ पे मैं सर्च करूँगा, सर्च किया, चूज़ कर लिया चैनल webhook डेटा नाम का। एंड जिस भी टाइप का मैसेज हम सेंड करना चाहते हैं वो यहाँ पे टाइप करेंगे हेलो। एंड उसके बाद new submission, submission received from Elementor form, ठीक है। एंड उसके बाद डिटेल्स, डिटेल्स है ना, एंड उसके बाद नेम, ईमेल, phone number, message, thanks. एक सिंपल सा यहाँ पे मैंने मैसेज टाइप कर दिया, hello new submission received from Elementor form, है ना, और यहाँ पे डिटेल्स, नाम, ईमेल, फ़ोन नंबर, मैसेज। अब ये जो जितना पार्ट मैंने मैनुअली लिखा है ये हर मैसेज में सेम रहेगा और अब जो मैं ऐड करूँगा वो according to form submission change होगा, है ना। यहाँ पे मैंने सिंपल सा मैसेज टाइप करा है, आप जिस तरह का मैसेज चाहते हैं वैसा मैसेज टाइप कीजिएगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स पहले हमें ऊपर मिल चुकी हैं, नाम, ईमेल, फ़ोन नंबर, मैसेज। तो इन डिटेल्स को यहाँ पे हमें ऐड करना है। टेक्निक का यूज़ करेंगे ऐड करने के लिए, जिसको हम मैपिंग कहते हैं। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे? जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे आके नेम के आगे, देन यहाँ पे आके हमें स्पेस देना है और नीचे स्क्रॉल करके webhook पे क्लिक करना है, है ना। और यहाँ पे हमें नाम चाहिए तो नाम सर्च करके उसको क्लिक करके ऐड कर देना है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब भी कोई भी पर्सन फॉर्म सबमिट करेगा तो ऑब्वियस सी बात है उस पर्सन का नाम डिफरेंट होगा। हर बार हर पर्सन का नाम डिफरेंट होगा। जो भी नाम होगा ऑटोमेटिकली वो नाम इस नाम नेम के आगे आके ऐड हो जाएगा, है ना, जो क्योंकि ये नाम हमने अभी यहाँ पे मैप किया तो मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है। That's why mapping is important. इसी तरह से ईमेल भी हम मैप कर देंगे, ईमेल, इसी तरह से फ़ोन नंबर मैप कर देंगे, ये रहा फ़ोन नंबर। इसी तरह से मैसेज भी मैप कर देंगे, ये रहा मैसेज, ओके, ये का। देन क्लिक करेंगे नीचे आके save and send test request पे, तो तुरंत एक मैसेज जो है सेंड हो जाएगा किस चैनल पे, webhook डेटा नाम के इस चैनल पे, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि automation हमारा सेट हो गया है। तो क्लिक किया मैंने save and send test request पे, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। और जैसा कि आप देख रहे हैं एक मैसेज आ गया है, hello new submission received from Elementor forms, details, name, dummy user, email dummy at the rate pabblytuts dot com, phone number, message, thanks. एकदम परफेक्ट मैसेज आया। इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि automation हमारा सेट हो गया है। नीचे स्क्रॉल करके जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली, अब जब भी webhook के थ्रू कोई न्यू डेटा रिसीव होगा, फॉर्म सबमिशन के थ्रू कोई न्यू डेटा हमारे पास आएगा, तो ऑटोमेटिकली उस डेटा से रिलेटेड एक मैसेज सेंड हो जाएगा हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है webhook डेटा, जिसके अंदर फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड सारी डिटेल्स होंगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.